ये सब बैंक में मुख्यालय पर चोरी हुई थी, क्या मामला था और कैसे गिरफ्तार हुई, कितने लोग पकड़े गए हैं, पूरी जानकारी चाहिए।
ये तीस इकतीस जनवरी को ये हमारा चंदौली कस्बे में इंडियन बैंक का अड़तीस लाकर तोड़ के उसके अंदर जितने जेवरात है सारे जेवरात और डेढ़ लाख रुपया का जो पैसा ये सब लूट के भाग गया था। और उसके बाद फिर एसपी चंदौली और एडीजी साहब और हम मैं स्वयं हम लोग जो है घटनास्थल का निरीक्षण किया, देखा गया। तो उसमें जो है पीछे जो बैंक का पीछे की तरफ पूरा जंगल के टाइप का था, वो पूरा बंजर ज़मीन थी, वहाँ कोई आबादी नहीं है। और पीछे की तरफ एक खिड़की है, उस खिड़की का सारे ग्रिल का काट के अंदर प्रवेश किया। फिर उसके अंदर आने पर जो है एक दरवाज़ा था, दरवाज़ा को तोड़ दिया। फिर वहाँ जितने सीसी कैमरा है सारे सीसी कैमरा को डिस्कनेक्ट कर दिया। और ये जो लॉकर का जो मेन डोर है, जो वो उस मेन डोर का जो लॉकर वाला जो पॉइंट्स को उन्होंने गैस कटर से पूरा काट के अंदर प्रवेश करके ये अड़तीस लॉकर को तोड़ दिया था। तो इस प्रकार एक गैंग ऑपरेट किया। तो फिर हमने पूरा जानकारी किया, वहाँ का सारे कौन कौन रुके थे आसपास के इलाकों में पूरा जानकारी किया। और एसपी चंदौली के द्वारा पांच टीमें इसमें गठित किया। फिर पांचों टीमों से हम बराबर बात करते रहे। एक टीम को कानपुर भेजा गया था क्योंकि पूर्व में भी इस प्रकार की घटना 2018 में कानपुर में हुआ। फिर एक घटना जो है 2018 में प्रयागराज में हुआ। फिर नैनी जेल में एक अभी भी ये दो अभियुक्त अभी भी बंद है। उन अभियुक्तों से पूछताछ के लिए एक टीम हमने जेल अधीक्षक से बात करके वहाँ भी भेजा गया था। तो इस प्रकार पूरे चारों ओर से हम लोग जानकारी हासिल किया। झारखंड का एक बड़ी गैंग है, वो ये लॉकरों पर और इस तरीक़ा से जो है ये लॉकर तोड़ के गैस कटर से ये अपराध कर रहे हैं। तो एसपी चंदौली के द्वारा तीन टीमें रवाना किया गया था। एक रांची की तरफ गई, एक जो है झारखंड में भेजा गया था। और ये साहिबगंज और राजमहल थाना एरिया में काफ़ी ये लोग जानकारी हासिल किया। फिर पूरा जानकारी हासिल करने के बाद फिर एक टीम टीमें जो है फिर दबिश देना शुरू किया। दबिश के दौरान कल रात को कुल आठ अभियुक्त गिरफ्तार हुआ, अभी पांच फरार है। और ये आठ अभियुक्तों से सोना का ज्वेलरी बरामद हुआ और कुछ चांदी का ज्वेलरी भी बरामद हुआ और 15 लाख रुपया का कैश भी बरामद हुआ। तो ये बरामदगी के साथ ये जो है जो लॉकर का हमारा लॉकर से जो लूटी गई है वो वो ज्वेलरी जो है ये लोग सारे पूछताछ की गई थी इन लोगों से, ये सारे घटनाक्रम के बारे में ये लोग बता रहे हैं। तो इनका कथनानुसार ये है, तीन जनवरी को ये लोग पड़ाव जो हमारा जनपद चंदौली का पड़ाव में आके एक कमरा लेके वहाँ रुके थे और रुक के फिर जो है छोटे खिलौना बेचने वाले जैसा ये एक्ट करते हुए बैंकों का रेकी करना शुरू किया। तो कुछ जो है इनके द्वारा ये भी जानकारी की गई है। तो इन लोग का कहना यह है जौनपुर में भी इन लोग के द्वारा एक बार रेकी की गई है, पहले जो है एक बार गाजीपुर में रेकी की गई है, फिर आके फिर चंदौली में यहाँ इंडियन बैंक का आसपास में ये लोग खिलौना बेचने वाले जैसे इधर उधर घूमते टहलते इस बैंक का पूरा जानकारी हासिल किया। फिर इसके बाद घटना का एक दिन पहले मतलब 29 जनवरी को एक बार इन लोगों ने प्रयास किया। उस समय जो है इनका कहना अनुसार जो है वहाँ सायरन बजी थी, फिर भाग गया। फिर अगले दिन फिर जो है प्लान करके वो सायरन का काट के फिर ये लोग अंदर प्रवेश किया, सारे घटना का अंजाम दिया। इसमें पांच और सब संलिप्त है, वो अभी भी वांछित है। उनके लिए फिर हमारी टीमें अभी काम कर रही है, जल्दी ही उसको गिरफ्तारी करके उनसे भी बरामदगी करेंगे।
मुख्य सरगना गिरफ्तार हुआ है कि नहीं अभी?
हाँ,
मुख्य सरगना गिरोह का गिरफ्तार हुआ है?
अभी इनका कथनानुसार जो है मुख्य सरगना फरार है, क्योंकि इन लोगों से पूछताछ किया। बल्कि हमारा कहने का मतलब यह है, इस घटना में सबसे पहले जो पड़ाव पर आए थे तीन जनवरी को, वो डुग्गू आए थे। ये डुग्गू जो है वहाँ राजमहल एरिया का रहने वाले हैं। वो आके यहाँ पड़ाव में इन्होंने ही कमरा लेके रुका। फिर इसके बाद दो दो करके फिर छः तारीख को तीन लोग आए थे, फिर इसके बाद तीन लोग और आए थे, ऐसा जोड़ते जोड़ते गए हैं। तो ये डुग्गू भी एक तरीके से मेन आदमी था। तो ये, ये इनसे भी हमारे पास इनसे इनके पास से जो है तीन सौ ग्राम से ऊपर जो है वो सोने का वो बरामद हुआ और जो जो इसमें जो इंस्ट्रूमेंट्स यूज किया है वो भी बरामद हुआ।
कहाँ से ये हथियार लाए थे गैस कटर और कहाँ से इन्होंने सामान इकट्ठा किया?
ये जो डुग्गू का पूछताछ से ये बता रहे हैं, गैस कटर जो लाया था ये सासाराम से, सासाराम गए थे, वहाँ जो है व्यवस्था हुआ, वहाँ से गैस कटर लाया, गैस सिलेंडर लाया था और गैस कटर भी वहीं से लाए थे। और ये बड़े वाला जो कटर से ये जो कह रहे हैं, अशोक और कृष्णा करके दो दो बदमाश है, ये दोनों बदमाश जमशेदपुर से ले आए। तो जमशेदपुर में ये दोनों बदमाश तीन महीने से वहीं रेकी कर रहे हैं, बता रहे हैं। वहाँ इनको जो है ये बड़े वाला कटर, कटर मिली, फिर उनको वो लेके आए।
कोई लोकल इनपुट या कोई लोकल सपोर्टर था इनका इस पूरे घटनाक्रम में?
ये लोकल इनपुट तो अभी तक इनका पूछताछ में ये बात नहीं बता रहे हैं, क्योंकि इनका रेकी करने का एक स्टाइल है। तो लोकल में एक ही एक ही जो है जो कानपुर का है बदमाश, वो कई बार जेल गए हैं, तो वो है, बाकी सब जो है उधर के रहने वाले।
क्या जो बाकी है?
नहीं, अभी बरामदगी का बाकी है, क्योंकि जो शेष अभियुक्त अभी पांच अभियुक्त जो वांछित है उनका गिरफ्तारी होने पर उनसे काफ़ी बरामदगी होगा।
इस स्थिति में हिसाब किताब कैसे बनेगा?
नहीं, अभी देखिए लॉकर का हिसाब किताब का जो है वो, वो कैसा बनेगा ये फिर उन लोगों को बुलाया जाएगा और उनका जो है कोर्ट के सामने भी पहचाना होगा उनका। तो वो जो ज्वेलरी का जो पहचाना है वो न्यायालय के समक्ष होगा, न्यायालय जैसा आदेश करेंगे वो संबंधित को वो दिया जाएगा।
बैंक के अंदर जो चोरी की घटना को अंजाम दे रहे थे उसमें से कितने लोग गिरफ्तार हुए हैं जो बैंक के अंदर थे?
बैंक के अंदर जो जो काम किया है या अंदर जाके जो घटना किया है वो पांच लोग हैं, और शेष लोग जो है जो बाहर जो कोई माल रखने के लिए गया, कोई माल माल को लेके गया, फिर इस तरीके से कई लोग हैं, तो कुल मिलाकर आठ लोग इस समय गिरफ्तार।
क्या
गिरफ्तारी हो गई है सर?
बैंक के अंदर जो घटना को अंजाम दिए हैं उनकी गिरफ्तारी हुई है कि ये बाहर वाले हैं?
नहीं नहीं, उसका अंदर भी जो अंदर गए हैं, जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ, ये डुग्गू जो है वो अंदर गए हैं, वो गिरफ्तार हुए हैं।
उसमें से।
तो पवन जो है अंदर गए हैं, वो गिरफ्तार हुए हैं। जो मुख्य जो अंदर जो गए हैं, अशोक करके जो है और कृष्णा है, ये दो अभियुक्त जो अंदर थे उनका सीसी फुटेज में जो फोटोज़ हमारे पास है उनको इन लोगों ने पहचाना है। तो फिर वो, वो दो का गिरफ्तारी अभी बाकी है।